आज हम मैकेनिकल के एक बहुत ही उपयोगी चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। आइए चालू करते हैं। गियर। अगर आपने कभी गियर को देखा होगा तो यह गियर एक बेलनाकार या रोलर आकार का होता है, जिसके ऊपर तीत लगे होते हैं, जो एक शाफ्ट को दूसरे शाफ्ट से ऊर्जा या शक्ति भेजने के लिए काम में आते हैं। अगर आपसे इंटरव्यू में गियर क्या होता है यह पूछा जाता है तो आप एक लाइन में बोल सकते हैं, गियर एक ऐसा डिवाइस है जिसका उपयोग हम किसी भी दो शाफ्टों के बीच में पावर ट्रांसमिशन या मोशन ट्रांसमिशन के लिए करते हैं। वैसे आप सभी ने कई बार देखा होगा कि पावर ट्रांसमिशन करने के लिए हम गियर के अलावा भी कई तरीकों का उपयोग करते हैं, जैसे पुली बेल्ट की मदद से। लेकिन इसके द्वारा जब पावर भेजा जाता है तो काफ़ी एनर्जी का लॉस होता है। लेकिन जब हम गियर का उपयोग करके पावर ट्रांसमिशन करते हैं तो यह काइनेटिक फ्रिक्शन लॉस ना के बराबर होता है। इस वजह से पावर ट्रांसमिशन के दौरान हमें एनर्जी का नुकसान कम देखने को मिलता है। गियर का उपयोग आज के समय बहुत सी जगहों पर किया जाता है, जैसे कि क्लॉक, इंस्ट्रूमेंटेशन आदि में जैसी चीज़ों में। इसके अलावा सभी जगह वर्किंग के लिए अलग अलग प्रकार के गियर यूज़ किए जाते हैं, जिसका उपयोग सही तरीके से हो सके। गियर को अलग अलग बांटने के लिए उनके काम के तरीके में काफ़ी फ़र्क आता है, जैसे कि कुछ गियर भारी सामान उठाने के काम में आते हैं तो कुछ हल्के सामान उठाने के लिए काम में आते हैं। इसके अलावा गियर को उनकी आवाज़ के अनुसार भी बांटा जा सकता है, जैसे कुछ गियर कम आवाज़ करते हैं तो कुछ ज़्यादा आवाज़ करते हैं। इन सभी को देखते हुए गियर को कई भागों में विभाजित किया गया है। टाइप्स ऑफ गियर। गियर मुख्यतः छः प्रकार के होते हैं जिनका इस्तेमाल सबसे अधिक होता है। Spur gear, helical gear, spiral gear, bevel gear, worm gear, rock rack and pinion gear. Spur gear, इसे केस में जो गियर है वह स्ट्रेट होते हैं, मतलब वो अपने फेस पे स्ट्रेट होते हैं, जिसमें दो नो शाफ्ट एक ही प्लेन पर पैरेलल होती हैं। यह स्टील या ब्रास के बने होते हैं, इस कारण स्पर गियर में आवाज़ खूब ज़्यादा आती है। इसका उपयोग जब किसी भारी चीज़ को कम स्पीड में चलाना हो वहाँ किया जाता है।
अगर हम उदाहरण की बात करें तो गन्ने की रस वाली मशीन में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसका अनेक जगहों पर उपयोग किया जाता है। इस पर गियर सभी गियर में सबसे पहले डेवलप हुआ था और इसकी कॉस्ट बहुत कम होती है। नेक्स्ट होता है हेलिकल गियर। हेलिकल गियर के फेस में जो गियर होते हैं उसमें जो उसके तीत होते हैं वह इंक्लाइन कट शेप में कटे होते हैं। इसमें डबल इंक्लाइन वाले तीत भी शामिल होते हैं जो कि वी शेप में दिखते हैं। यह गियर को हेलिकल बोन गियर भी कहा जाता है। इस गियर का उपयोग इन थ्रस्ट को कम करने के लिए करते हैं। इस गियर का फ़ायदा यह है कि इससे गियर का एक दूसरे का कांटेक्ट रेशो ज़्यादा होता है और ज़्यादा तीत भी संपर्क में रहते हैं। इससे पावर ट्रांसमिशन बढ़ जाता है। इसका उपयोग हेवी हेवी मशीनों में किया जाता है, जैसे एलिवेटर आदि। इसकी गियर की तुलना में अगर हम स्पेयर गियर से करें तो यह उससे तेज होते हैं और पावर भी अधिक ट्रांसमिशन करते हैं। हेलिकल गियर को दो भागों में बांटा गया है, राइट हैंड हेलिकल गियर और left hand helical gear. Spiral gear, यह गियर के तीत कर्व शेप में कटे होते हैं। जब दो शाफ्ट नॉन पैरेलल या नॉन इंटरसेक्शन मतलब दोनों एक ही प्लेन ही अलग अलग हों तो इन दो शाफ्टों को कनेक्ट करने के लिए हमें स्पाइरल गियर का प्रयोग करना पड़ता है। अतः स्पाइरल गियर से अधिकतम पावर ट्रांसमिशन किया जा सकता है। बेवल गियर, जब दो शाफ्ट पैरेलल नहीं हो पर इन दो शाफ्ट इंटरसेक्टिंग हो और यह दोनों शाफ्ट एक दूसरे पर जाकर मिलें तो इस केस में हम बेवल गियर को यूज़ करते हैं। यह bevel gear cast iron aluminium alloy के बने होते हैं। इन गियर का उपयोग हम लोकोमोटिव मशीन एप्लीकेशन, ऑटोमोबाइल आदि में मुख्य रूप से करते हैं। वर्म गियर, वर्म गियर को गियरिंग रेशो बहुत कम होता है और इसकी स्पीड भी बहुत अधिक होती है। इसके व्हील पर स्पाइरल बने होते हैं जिससे कि स्पाइरल एंगल बहुत ज़्यादा होता है। यह स्पीड रेशो को कम करने के लिए काम में आता है। इसका मेंटेनेंस भी बहुत कम होता है। इसकी आवाज़ भी बाकी गियरों के मुकाबले कम होती है। यह 90 डिग्री के एंगल पर यूज़ होता है। इसका उपयोग रोलिंग मिल आदि में देखा जा सकता है।
Rack and pinion. यह गियर का उपयोग ऑटोमोबाइल स्टीयरिंग सिस्टम में सबसे ज़्यादा होता है। यह गियर को एक सीधी रेखा वाले तीत पर ज्यामिति कटी होती है। इसका उपयोग हम गति को ट्रांसमिशन करने के लिए करते हैं। इसका उपयोग बाकियों की तुलना में अधिक होता है। बेसिकली यह स्पर गियर का ही एक टाइप है, क्योंकि इसके तीत जो होते हैं वह एकदम स्ट्रेट होते हैं। इसका जो छोटा गियर होता है उसे हम पिनियन गियर कहते हैं और बड़े गियर रेक की फॉर्म में होता है। धन्यवाद।